अस्सलाम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmi Sharif, welcome to FH2 classes. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग MAHA TAIT का जो पेपर है 2017 में हुआ था, उसके सेट थ्री के हम लोग मराठी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। रीजनिंग के क्वेश्चन, सीडीपी के क्वेश्चन, इंग्लिश के क्वेश्चन ऑलरेडी हो चुके हैं, तो अभी हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में मराठी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। देखिए रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन बाकी है जो कि मैं इंशाअल्लाह ताला आने वाली वीडियोज़ में कवर करवा दूंगी। तो आज हम लोग जो है मराठी के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन मराठी से रिलेटेड यहाँ पर आपको देखने मिलेगा। क्या है फर्स्ट क्वेश्चन? खालील पैकी पुल्लिंग शब्द ओळखा। अब यहाँ पर देखिए पुल्लिंग यानी क्या, मेल फीमेल, और ये जो होती है मेल फीमेल या मुज़क्कर मुअन्नस जो है, तो ये है यहाँ पर मेल पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। तो पुल्लिंग का मतलब होता है मेल, यानी यहाँ पर हमको अब ये ढूंढना है कि इसमें से मेल कौन सा है। तो रुमाल, पगड़ी, देखिए यहाँ पर डायरेक्टली आपको किसी इंसानों या जन, जानवरों के नाम नहीं दिए गए हैं, बल्कि आपको यहाँ पर बेजान चीज़ें दी गई है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि बेजान चीज़ों को भी हम जेंडर के हिसाब से या मेल फीमेल के हिसाब से कहते हैं। जैसे कुर्सी रखी है तो कुर्सी रखा है इस तरह से नहीं कहते, या टेबल रखा हुआ है, टेबल रखी है इस तरह से नहीं कहते। ओके, तो अब यहाँ पर देखिए रुमाल, पगड़ी, पागोटे और ओढ़नी। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, इसमें से पुल्लिंग कौन सा है, यानी किसके लिए हम ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं जो कि पुल्लिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं, मेल के लिए इस्तेमाल होते हैं, वो हमको यहाँ पर ढूंढना है। तो देखिए अब अगर हम देखेंगे तो रुमाल को हम पुल्लिंग की तरह इस्तेमाल करते हैं, जैसे रुमाल गिरा, बराबर, तो गिरा, अब हम गिरी कहेंगे अगर तो ये हो जाएगा फीमेल के लिए, लेकिन हम रुमाल गिरी कहते हैं कि हम रुमाल गिरा कहते हैं। उसी तरह अगर पगड़ी गिर गई तो हम कहेंगे पगड़ी गिरी, या पागोटे जो है उस उसके लिए भी हम फीमेल जैसी वर्ड इस्तेमाल करेंगे। और ओढ़नी तो सबको पता है कि ओढ़नी के लिए भी हम ओढ़नी गिर गई या ओढ़नी जो भी है उसके लिए हम फीमेल वाले वर्ड इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर सिर्फ एक ही जो है वर्ड ऐसा है रुमाल, जिसके लिए हम लोग पुल्लिंग वाला वर्ड इस्तेमाल करते हैं, पुल्लिंग वाले अल्फाज उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी मेल वाले। तो इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा, रुमाल होगा। ओके, अब देखिए ने, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वैपुल्य या शब्दाचा समानार्थी शब्द कोणता, यानी वैपुल्य वर्ड का हमको समानार्थी शब्द ढूंढना है। तो देखिए इसका जो समानार्थी शब्द है वो समृद्धि है। क्या है इसका समानार्थी शब्द? समृद्धि। वैपुल्य का मतलब होता है समृद्धि। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन भी समानार्थी शब्द से रिलेटेड ही है। क्या है? हिरमोड या शब्दाचा समानार्थी शब्द कोणता? तो हिरमोड जो शब्द है उसका समानार्थी यानी सेम मीनिंग वाला शब्द हमको यहाँ पर तलाश करना है। तो देखिए हिरमोड का जो समानार्थी शब्द या सेम मीनिंग वाला जो वर्ड है वो क्या है यहाँ पर? निराशा। जो निराशा है उसका मतलब ही होता है हिरमोड, या उसके लिए जो दूसरा लफ्ज है वो हिरमोड का इस्तेमाल किया जाता है। उत्साह का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर? उत्साह यानी तजस्सुस। उम्मीद, उम्मीद का मतलब भी उम्मीद होता है। तो इसी तरह से हुरूप का मतलब भी इसका अपोजिट होगा, लेकिन निराशा जो है हिरमोड का समानार्थी शब्द है। अगला सवाल देखिए, रमेशला चौदा भाषा बोलता येतात या वाक्यातील विशेषण ओळखा। विशेषण का मतलब क्या होता है? देखिए विशेषण का मतलब होता है एडजेक्टिव यानी सिफत। क्या होता है विशेषण का मतलब? एडजेक्टिव, या हम इसे सिफत भी कह सकते हैं। किसी भी चीज़ की क्वालिटी, खूबी या खामी बताने वाले अल्फाज को विशेषण कहा जाता है, या एडजेक्टिव उर्दू में देखें तो उसे सिफत कहा जाता है। तो यहाँ पर देखिए रमेश जो है ये विशेषण नहीं हो जाएगा, ये नाम हो जाएगा। भाषा ये सर ये भी नाम हो जाएगा। बोलता ये वर्ब हो जाएगा, यानी ये क्रिया हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पर देखिए चौदह जो है, चौदह यहाँ पर विशेषण होगा। कितनी भाषा उसको बोलते आती है? चौदह। तो भाषा के बारे में बताया जा रहा है कि चौदह भाषा उसको बोलते आती है, तो चौदह जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा? विशेषण हो जाएगा। तो चाहे किसी का रंग हो, ऊंचाई हो, गहराई हो या नंबरिंग हो, तो ये सारे जो वर्ड है ये भी विशेषण में आते हैं। कंफ्यूज नहीं होना है आपको, ये भी किसी न किसी तरह से उनकी एक तरह से क्वालिटी बताते हैं कि कितनी भाषाएं थी, तो चौदह भाषाएं थी। तो यहाँ पर चौदह जो है यहाँ पर सिफत हो जाएगा, सॉरी विशेषण हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर खालीलपैकी शुद्ध शब्द कोणता, यानी हमको क्या करना है, शुद्ध शब्द तलाश करना है, यानी करेक्ट स्पेल। अगर इंग्लिश में हम देखें तो करेक्टली स्पेल कौन सा है वो हमको देखना है। तो करेक्टली स्पेल वर्ड यहाँ पर कौन सा है, कैसे उसको लिखा जाता है? तो देखिए यहाँ पर इसका जो करेक्ट स्पेल होगा वो क्या होगा, प्रसिद्ध होगा। इस तरह से लिखा जाता है उसको, प्रसिद्धि, बराबर। तो शुद्ध शब्द यानी करेक्टली स्पेल बस हमको यहाँ पर पहचानना है, इसमें कोई एक्सप्लेनेशन हम नहीं दे सकते। अब देखिए ये जो है ये इंग्लिश की तरह जो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है ये, कि इसके लिए हमको एक वर्ड तलाश करना है कि देव आहे असे मानणारा, यानी देव है या खुदा है ऐसी जिसकी जिनका यकीन होता है उन्हें क्या कहा जाता है, तो उन्हें आस्तिक कहा जाता है। नास्तिक यानी उसका अपोजिट हो जाएगा, स्वस्तिक और पुजारी ये दोनों भी इसका नहीं आएगा। तो देव है ये जो मानते हैं, ऐसा यकीन रखने वाले लोगों को क्या कहा जाता है मराठी में, आस्तिक कहा जाता है। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर ए जो है आस्तिक इसका सही जवाब है।
अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ज्ञानेश्वर या शब्दाची संधि सोडवा। संधि सोडवा यानी क्या, कौन से दो मेन शब्दों से या कौन से दो मेन अक्षरों से मिलकर ये शब्द बना है, हमको उसको उसके टुकड़े करना है। उसको जो एक जो जॉइंट शब्द है उसके हमको क्या करना है, टुकड़े करना है कि इनमें कौन से दो अल्फाज या दो शब्द छुपे हुए हैं। ओके, तो देखिए इसका जो सही जवाब होगा वो होगा बी, ज्ञान प्लस ईश्वर, उसका बनेगा ज्ञानेश्वर। तो देखिए ये जो ई है, ये जब भी ई आता है तो जब भी यहाँ पर अगर इस तरह से एक मात्रा आती है तो जब हम उसके टुकड़े करते हैं तो वो ई में कन्वर्ट हो जाती है। तो इसका जो सही जवाब होगा उसके दो टुकड़े अगर हम करें तो ज्ञान और ईश्वर मिलकर बना है ज्ञानेश्वर। ओके, तो ये संधि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टेट के अंदर संधि से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुढील जोड़ शब्द पूर्ण करा। अब यहाँ पर हमको क्या करना है, ये जो जोड़ शब्द है जैसे दाना पानी इस तरह से आता है ना, तो घर बार, तो ऐसे जो जोड़ शब्द जो एक साथ इस्तेमाल होते हैं हमको क्या करना है, उसको यहाँ पर तलाश करना है कि गौड़ के साथ क्या आता है। तो देखिए गौड़ के साथ आता है बंगाल, यानी गौड़ बंगाल जो है इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। तो इस तरह से जो जोड़ शब्द है मराठी के, तो वो भी हमको क्या करना है, देख कर जाना है। जैसे मैंने आपको मिसालें दे दी, खाना पानी, खाना दा, दाना पानी, घर बार, इस तरह से हम लोग एक साथ जोड़कर उनको इस्तेमाल करते हैं। पानी बरसात, तो ऐसे अल्फाज जोड़ शब्द या जोड़ अल्फाज कहलाते हैं, उनको एक साथ इस्तेमाल किया जाता है। तो हमको ऐसे ही वर्ड्स की, ऐसे अल्फाजों की भी तैयारी करके जाना है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, पुढील म्हण पूर्ण करा। अब यहाँ पर ये कहावत है, इसको हमको क्या करना है, कंप्लीट करना है। क्या है, मुलाचे पाय डैश दिसतात, यानी वो कहते हैं ना पूत के पाँव पालने में ही दिख जाते हैं। तो यहाँ पर मुलाचे पाए तो फिर क्या आएगा इसका, पाळण्यात दिसतात। ये उर्दू में भी या हिंदी में भी कहावत है कि पूत के पाँव पालने में ही दिख जाते हैं। तो यहाँ पर जो इसका सही जवाब होगा वो क्या होगा कि पुड़ी मुलाचे पाय पाळण्यात दिसतात। ओके, तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब है। अब यहाँ पर देखिए क्या है, खालीलपैकी अशुद्ध वाक्य कोणते। अशुद्ध यानी क्या, गलत, यानी गलत जुमला कौन सा है इसमें से हमको वो पहचानना है। शुद्ध यानी क्या, करेक्ट, और अशुद्ध यानी क्या, रॉन्ग। तो क्या कैस मतलब कौन सा जुमला है जिसे मराठी में उस तरह से नहीं कहा जाता। तो त्याने संसार थाटला, त्याने संसार मोडला यानी उसने संसार तोड़ दिया, त्याने संसार उधड़ला या त्याने संसार सोडवला। तो देखिए यहाँ पर जो इसका सही जवाब है ये है ऑप्शन नंबर डी, त्याने संसार सोडवला, ये इसका सही जवाब होगा।
तो आज की इस वीडियो में इतना ही। मराठी के हम लोगों ने आज कुछ 10 से 11 क्वेश्चन सेट थ्री में मौजूद थे। हो सकता है मुझसे एक दो क्वेश्चन छूट गए हों। तो यहाँ पर इसका भी जो वेटेज है हम लोग कितना लेके चल सकते हैं, 10 से 15 क्वेश्चन किसके यहाँ पर इसके मराठी के आ सकते हैं। यानी अगर इंग्लिश और मराठी दोनों मिलाकर देखें तो हम थर्टी का वेटेज हमको क्या करना है, समझना है दोनों के लिए भी। यानी एवरेज अगर हम देखें तो फिफ्टीन मार्क्स एवरेज इंग्लिश के और फिफ्टीन मार्क्स मराठी के। उससे थोड़े बहुत एक दो क्वेश्चन कम ज़्यादा देखने को मिले हैं, लेकिन एवरेज हम अगर देखेंगे तो थर्टी मार्क्स का इंग्लिश और मराठी ग्रामर प्लस उनके जो वर्ड रिलेट वर्ड्स या अल्फाजों से या शब्दों से रिलेटेड जो क्वेश्चन है, जैसे समानार्थी शब्द, विरुद्धार्थी शब्द, कहावतें, मुहावरे, ये सारी चीज़ें भी बहुत अच्छे से आपको पढ़नी है, उस पर भी बहुत ज़्यादा मार्क्स है। देखिए ये जो इंग्लिश, मराठी या अगर हम सीडीपी की बात करें तो ये ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो टाइम बचाते हैं और स्कोर बढ़ाते हैं। यानी इनके लिए हमको अगर इसका आंसर पक्का अगर हमको अच्छे से पता है, स्टडी अच्छे से हुई है, तो विद इन अ सेकेंड हम उसका आंसर को टिक मार्क कर सकते हैं और ये जो टाइम बचता है फिर हम इसको रीजनिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपको ये सब्जेक्ट्स की भी, जो थ्योरी के सब्जेक्ट्स हैं, इनकी भी स्टडी इतनी अच्छी करनी है कि इनका टाइम बचाकर हम उसको रीजनिंग में इस्तेमाल कर सकें। ओके, सिर्फ रीजनिंग के ऊपर अगर हम डिपेंड रहेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि रीजनिंग काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग है, तो उसके चक्कर में हमारे जो थ्योरी, जो स्कोरिंग सब्जेक्ट है वो भी छूट सकते हैं। तो देखिए सब पे हमको सही तरीके से फोकस करना है। हमको इंग्लिश, मराठी और सीडीपी ये तीन क्वेश्चन को ये तीन जो सब्जेक्ट है इसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। इस, इसकी वजह से भी हमारे जो स्कोर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ सकते हैं, क्योंकि इनकी वजह से टाइम बचता है, प्लस इसका टाइम जो हम है रीजनिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इंग्लिश ग्रामर, मराठी ग्रामर और इनके अल्फाजों या वर्ड से रिलेटेड जितने भी चीज़ें हैं ये सब आपको अच्छे से पढ़कर जानी है, अच्छे से आपको ध्यान देनी है। ओके, तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मुझे दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।